जुलाई में एक तारीख सुबह हिंदुस्तान के करोड़ों गरीब लोग अपना बैंक अकाउंट देखेंगे और जादू से 8500 रुपए उस महीने के अंदर महिलाओं के बैंक अकाउंट में, भाइयों और बहनों, जुलाई में देखेंगे 8500 रुपए, अगस्त में 8500, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, खटाखट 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 8500। इस भीड़ में से हजारों लोगों की लिस्ट बनेगी। पचास हजार नहीं, सत्तर हजार नहीं, नब्बे हजार नहीं, एक लाख रुपया साल का अंदर जाएगा इनसाइड।
हेलो दोस्तों, Congress नेता राहुल गांधी ने Loksabha Chunav जीतने पर गरीब परिवारों की महिलाओं के खाते में सालाना एक लाख रुपए जमा करने का अपना वादा दोहराया है। जी हां दोस्तों, सोमवार को रायबरेली में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने कहा, एक जुलाई को जब गरीब महिलाएं अपने खातों की जांच करेंगी तो उन्हें पता चलेगा कि जादुई तरीके से आप पांच सौ रुपये जमा हो गए हैं और ये हर महीने की पहली तारीख को होगा। वैसे दोस्तों, Congress के घोषणा पत्र के अनुसार पार्टी यह सुनिश्चित करेगी कि गरीब परिवारों की महिलाओं को महालक्ष्मी योजना के तहत प्रतिवर्ष एक लाख रुपए मिलेंगे। और इससे पहले राहुल गांधी ने अपनी पार्टी के घोषणा पत्र में किए गए क्रांतिकारी वादों का हवाला देते हुए एक झटके में गरीबी हटाने का वादा किया था और उन्होंने कहा, यदि आप गरीबी रेखा से नीचे हैं तो हर साल एक लाख रुपए खटखट खटखट आता रहेगा और एक झटका से हम हिंदुस्तान से गरीबी को मिटा देंगे। हालांकि दोस्तों, Congress नेता ने बाद में स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि वह एक बार में गरीबी खत्म करने का प्रस्ताव नहीं कर रहे थे, बल्कि उस लक्ष्य के लिए प्रयास करने का आह्वान कर रहे थे। वैसे दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी पर कटाक्ष किया, उन्हें शाही जादूगर कहा, जिन्होंने अपनी एक झटके में गरीबी हटाने की टिप्पणी से देश को चौंका दिया। वैसे दोस्तों, आप किस नेता को सबसे ज्यादा पसंद करते हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर।